जो लोग ये कह रहे हैं कि भाई ram mandir से क्या होगा, आम जनता को क्या मिलेगा, उन्हें क्या जवाब देंगे आप?
सर बहुत फ़ायदा हम जनता के लिए ये देखा जाए तो बहुत फ़ायदा है सर, काम धंधा बिजनेस सब चीज़ बढ़ ही रहा है सर।
भाई इससे पहले का ayodhya में और अभी के ayodhya में,
इसके पहले तो सर ऐसा था ram mandir यहाँ है तो यहाँ गुटखा खा के थूक रहे, पीस बना रहे हैं और फिर गंद फैला रहे हैं। अब तो ये कम से कम है वहाँ जाने के बाद में ये दिखता काम है कुछ है।
पहले हम दर्शन करने के लिए कभी मथुरा जाते थे, कभी वृंदावन जाते थे, तो कभी दूसरे राज्यों में हम जाते थे, लेकिन आज लग रहा है कि अब सभी राज्यों के लोग हमारे यहाँ आएंगे।
बिल्कुल आएंगे सर, और टूरिस्ट भी बन रहा है वहाँ। हम तो अभी गए नहीं थे, पढ़े लिखे नहीं है, लेकिन वहाँ जिस हिसाब से होटल वगैरह बन रहे हैं, हर देश के होटल बन रहे हैं और मतलब जो पार्किंग बन रही है और ई रिक्शा हमारे यहाँ तो लगा लो कि इतना स्टार्ट हो गए वहाँ हद से ज़्यादा, उससे दो पैसा हमारा फ़ायदा है सर, कमाई है।
तो हर वर्ग के व्यक्ति को काम मिलेगा या उसको फायदा मिलेगा,
बिल्कुल मिलेगा सर, बिल्कुल मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा सर, इसमें कोई रियायत नहीं है। गरीब आदमियों के लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिट है वहाँ।
रोजगार के अवसर भी पैदा होंगे।
हाँ बिल्कुल सर, हो रहा है, हुए नहीं है, हो गया और शायद अभी और बढ़ेगा इससे ज़्यादा।
जो लोग अक्सर ज़्यादातर लोग क्या कहते हैं कि भाई ram mandir से हमें क्या, धारा तीन सौ सत्तर हटने से हमें क्या।
नहीं ये तो सर वाली बात है, जो वैसे हम तो देखो सर पढ़े लिखे नहीं, लेकिन कुछ आदमी ऐसे होते हैं पढ़ लिख के भी रहते हैं और कुछ आदमी पढ़ लिख के भी सही रहते हैं, ये वाली बात है सर।
तो पढ़ाई लिखाई से कोई संबंध नहीं, समझदारी जरूरी है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, हर काम समझदारी से होता है सर।
तो yogi काम समझदारी से कर रहे हैं।
एक नंबर सर, एक नंबर काम कर रहे हैं और ऐसे चलता रहा तो और बढ़िया काम होएगा सर।
हाँ, कैसे काम, क्या अच्छा लगता है उनका?
हाँ जी, काम उनका सब चीज़ अच्छा लगता है। सबसे बड़ी बात तो सर ये है कि जैसे रोड पे लूट मार हो रही है, ड्राइवरों के साथ हो रहा है, ड्राइवर कहाँ खड़ा है, झूठा मूठा उससे पैसा लिया जा रहा है, या और भी काम नो पार्किंग बता के उसको गाड़ी जब्त करी जा रही है, चालान काटा जा रहा है। तो पहले एंट्री लगती थी दो सौ चार सौ हर चौराहे पे, अब कहीं हमारा एक रुपये नहीं लगता सर, खुला जाते हैं खुला आते हैं सर, इससे भी बहुत फ़ायदा है सर।
अच्छा, आप ये बताइए ये बताइए आप कितने साल से ड्राइवर हैं?
हम दो हज़ार आठ से गाड़ी चला रहे हैं सर,
तो yogi सरकार तो सत्रह में आई है।
सत्रह में आई सर। मैं आपको सच्चाई बताऊं, दो हज़ार जब से देश आज़ाद हुआ है, जब से देश आज़ाद हुआ, जब से हमारे यहाँ लाइट नहीं थी। हमारा गांव पड़ता है ayodhya से छब्बीस किलोमीटर दूर पड़ता है सर, ayodhya से छब्बीस किलोमीटर पड़ता है। सरकार के खाते में लाइट चल रही है बराबर, लेकिन हमारे यहाँ देखा जाए सच्चाई जो लाइट नहीं थी।
ठीक है,
अब दो हज़ार जब ये yogi सरकार आई दो हज़ार सत्रह में आई, हमें क्लियर नहीं है सत्रह में आई कट सत्रह में आई है, उसके बाद से छः महीने बाद हमारे यहाँ लाइट अपने आप ऑटोमेटिक आ गई, हमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है।
ठीक है, सत्रह में आई, हाँ सत्रह में आई।
कितने नेता के पास हमने दौड़ा, हमने जो मतलब ट्रैक्टरों में टोलियों में भर भर के गए हैं वहाँ पे लाइट के लिए।
लाइट भेजने के लिए कि हमारे गांव में लाइट लग जाए,
कसम खाया गया, वहाँ काली जी के स्थान पे हाथ जोड़ा गया, सबसे पहले ये काम होगा वो होगा, हाँ कुछ भी नहीं हुआ।
वायदे जो किए गए
लेकिन जब yogi सरकार आई, हमें कहीं दौड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ी, अपने आप लाइट आई है सर, चल के आई है, उसको बुलाना भी नहीं पड़ा।
अपने आप आ गई।
ये है, कुछ भी नहीं सर, एक रुपया हमें जाने की जरूरत नहीं पड़ी।
कहीं घूस वगैरह पैसा
तो पहले तो हमने सर गेहूं बेच के, सरसों बेच के, चंदा लगा लगा के जितने स्कूल के बच्चे थे या जो गांव के बच्चे थे वो ट्रॉली में भर भर के चंदा लगा के एस डी एम के पास पहुंचे थे। उन्होंने आश्वासन दिया हाँ भाई हो जाएगा हो जाएगा, आज तक कुछ नहीं हुआ।
कुछ नहीं हुआ। तो मैं आपसे एग्जांपल इसलिए लेना चाह रहा हूँ कि आप ड्राइवरी करते हैं तो दूर दूर सफ़र तय करते हैं, तो दो चीज़ों बताइए सरकार में बदलने के बाद, एक तो रोड की हालत में यूपी का बताइए और दूसरा, हाँ बोलिए,
बिल्कुल सर। रोड का रोड का आपका मैं बताना चाहूँ सर, हम आपको महाराष्ट्र, गुजरात और अपना एम पी, हैदराबाद, कन्याकुमारी हर जगह चलते हैं सर।
कोई ऐसा किस्सा रहा हो जब कभी समस्या।
अपनी गाड़ी सामने खड़ी है सर, तो ये लगा ले सर, हम कोई सी गाड़ी मिल जाती है सब चलाते हैं सर।
जी हाँ, कौन सी गाड़ी चलाते हैं आप?
तो ये लगा लो कि सौ परसेंट में पिचहत्तर परसेंट रोड की जो हालत है वो एक नंबर क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है सर। उत्तर प्रदेश में देखा जाए इसके पहले तो सर सबसे ज़्यादा जो खतरनाक रोड है, कहीं भी आप देख सकते हो सिंगल रोड मिलता था, सिंगल रोड। आज इस टाइम आपको फोर लाइन रोड मिलता है सर, फोर लाइन रोड।
बीच में डिवाइडर के साथ में
हाँ जी बिल्कुल फोर लाइन मिलता है, ड्राइवर को कोई दिक्कत नहीं आती है सर। हाँ ये है मेन जेन्युइन बात। दिल्ली जयपुर सबसे ज़्यादा खतरनाक स्टेट है सर, ये ड्राइवरों के लिए सबसे ज़्यादा खतरनाक है।
अभी
हाथ देने के बाद में पाँच सौ का नोट उनको चाहिए चाहिए सर।
कहाँ कहाँ?
ये जयपुर दिल्ली, दिल्ली बिल्कुल जी है।
जयपुर और दिल्ली, देश की राजधानी का ये हाल है।
दिल्ली में तो किसी बत्ती पे आप क्रॉस कर रहे हो, गलती से आपको नहीं पता है, पढ़ा लिखा ड्राइवर नहीं है, बोर्ड लगा है और गलती से वो घुस गया तो उसको एक बत्ती क्रॉस करने के लिए पाँच सौ का नोट चाहिए सर।
हाँ, क्या नाम बताया आपने?
अविनाश, प्रॉपर आजमगढ़ के रहने वाले हैं।
कहाँ से रहने वाले हैं? आज हम आप मतलब आप भी यूपी से हैं, तो हम यूपी के बारे में बात कर रहे थे क्योंकि ये भी ayodhya से हैं और ayodhya के बारे में हाल हाल पूछा तो जो जो लोग कहते हैं कि ram mandir बनने से हमें क्या, तो आपको भी ऐसा लगता है कि ram mandir बनने से क्या हो?
हाँ, ram mandir बनने से समाज को क्या मिलेगा? पूजा पाठ करने को मिलेगा और क्या मिलेगा? उसे रोजगार थोड़ी मिलेगा।
पूरा इतिहास बता दिया कि पूरा ayodhya बदल गया, रोजगार ही रोजगार मिल रहा है। दो सौ किलोमीटर के एरिया में आप कहीं होटल बन रहा है, कहीं फार्म हाउस बन रहा है, कहीं पे दुकानें।
भाई साहब भाई साहब ड्राइवरिंग करते हैं, कितना कमाते हैं आप
जी हम्म हाँ
भाई बीस हज़ार बीस हज़ार जी
ड्राइविंग करके? बीस हज़ार हमको तो नहीं लगता बीस हज़ार कमाते होंगे ड्राइविंग करके।
जी हाँ। आपने क्या पढ़ाई की है?
हमने तो बारह तक पढ़ाई की है, डिप्लोमा डिप्लोमा किए हैं।
अच्छा, बारह करके आप कितना कमाते हैं? हाँ
अभी एक साल हुआ है पढ़ाई छोड़े हुए, पंद्रह हज़ार रुपये हम भी कमा रहे हैं।
हाँ जी
अब उसके बाद तो इंक्रीज़ होगी धीरे धीरे जितना करेंगे।
ठीक है। यूपी में क्या बदला है ये बताइए, यूपी में क्या बदला है?
अरे यूपी में क्या बदलेगा हमको तो पहली बात देखिए, आप बुरा मत मानिएगा, न्यूज़ वगैरह हम देखते नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमको न राजनीति से मतलब है न मतलब कि न्यूज़ वगैरह
जी जी हाँ, तो आपका संबंध किससे है, जरा इसी में बात करते हैं।
काम से मतलब। अपना काम ड्यूटी खोजें, ड्यूटी पे जाते हैं आते हैं, शाम को खाते पीते हैं, फिर ड्यूटी पे चले जाते हैं।
तो सब ठीक चल रहा है?
सब बढ़िया चल रहा है हमारा।
नहीं नहीं, पहले आप जागरूक युवा बनिए।
देखिए कोई बात ही करने दो।
हमारा नाम अविनाश यादव है।
हाँ,
जागरूक युवा छोड़िए, हम कुछ जागना ही नहीं चाहते हैं।
सोना सोते रहना चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल भाई, ड्यूटी पर से आओ,
जो सोया वो खोया भाई, जो जागा वो पाया, जो सोया वो खोया।
हमको केवल ड्यूटी करना है। अब मस्त का हम सैलरी पाते हैं महीने की, ना कोई टेंशन ना कोई कुछ। फर्स्ट क्लास ड्यूटी पर से आओ, महीने की सैलरी पाओ, अपना काम करो, आराम से सो, खाओ पियो, मस्त रहो।
अगर अभी आपके यहाँ पर बमबारी हो जाए, जैसे इसराइल में चल रहा है, गाजा में चल रहा है, क्यों क्यों हैं?
हाँ, वो तो देश संभालेगा, सरकार संभालेगी ना।
तो फिर सरकार फिर तो अरे वाह वाह,
मतलब इस भाई की कोई जिम्मेदारी नहीं है, देश में रहते हुए इस भाई की कोई जिम्मेदारी नहीं है।
मतलब नहीं, एक मिनट, नहीं नहीं, जब आप पे विपदा आएगी तो देश संभालेगा, सरकार संभालेगी, हैं?
और जब सरकार पे दिक्कत आएगी तो हम पीछे हट जाएंगे।
जब जब आपकी जिम्मेदारी आएगी सरकार चुनिए, तो आप सरकार नहीं चुन रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल वही बात है ना।
कहाँ चुन रहे हैं?
चुनेंगे अपने कहाँ?
तीन बार से नोटा दोबारा आप सरकार चुन रहे हैं, आप जिम्मेदारी अदा नहीं कर रहे हैं अपनी।
बिल्कुल नहीं चुनेंगे। जिम्मेदारी हम किस चीज़ का करेंगे?
यादव जी पहले जागरूक बनिए, हैं?
बिल्कुल सर,
जब आपको लगा कि मेरे ऊपर बम गिरेगा तो सरकार देखेगी, जब आपको मौका दिया गया,
आप डिग्, आप डिप्लोमा किए हैं भाई, हमने एक अपनी साइन के अलावा कुछ नहीं करने आता है।
अभी इन्होंने देखिए मैं एक बार, अभी इन्होंने इन्होंने अभी एक बहुत बड़ी बात कही थी, केवल पढ़ने लिखने से व्यक्ति समझदार नहीं होता है, हैं?
बिल्कुल हाँ, इनका बात हम मानेंगे क्योंकि हम खाने पीने सुनिए तो
बगैर पढ़ा लिखा व्यक्ति भी समझदार हो सकता है शायद, हैं?
हम रोड पे हम रोड पे चलते हैं सर, एक करोड़ गाड़ी में एक बंदा जाता है या वो एल्टो गाड़ी में जाता है, तीन लाख की गाड़ी है, हमारी गाड़ी वो बाईस लाख की गाड़ी है, लेकिन वो गाड़ी में से अगर जरा सा भी कोई गलती आती है सर, एक भी क्लास नहीं किया है।
हाँ। तो आपने पढ़ाई कितना किया है? आश्चर्य की बात देखिए, जो व्यक्ति एक क्लास नहीं पढ़ा है उसको पता है कि सरकार की अहमियत क्या है और हमारे वोट दबाने की अहमियत क्या है, हमारे लिए अच्छा क्या है, बुरा क्या है। जो एक अविनाश जी हैं जो कि इंटरमीडिएट पढ़े हैं, इंटर इंटर पास किए हैं, लेकिन वो कह रहे हैं नहीं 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 नहीं, हमें कोई कुछ नहीं दे रहा है, हमें व्यक्तिगत अपना पेट पालना है, अपना खर्चा चलाना है, सरकार से कोई मतलब, लेकिन जब बम गिरेगा तो सरकार हमारी रक्षा करे, ऐसी इनकी उम्मीद है।
सरकार है ना, ठीक है ठीक है, सरकार है ना, कितना भर्ती निकाली है पता है आपको?
अब कैसे पता चल गया आपको सरकार?
एक मिनट रुकिए, तो बहुत ज़्यादा बात करें, ये भी भैया बात पढ़े लिखे नहीं है ना, कितना भर्ती निकाली है तीन साल चार साल में पाँच साल में, जरा बताएंगे?
हाँ।
अभी तो आप कह रहे थे सरकार न कुछ करती है न कोई उम्मीद है हमें, तो आपने अभी अभी पहले उम्मीद नहीं नहीं अभी ये मौका हम तब आप तब सुन लीजिए, नहीं बोल रहे भाई, क्या नाम है आपका?
नहीं एक मिनट ठीक है ना, हम इसलिए ऐसे बोल रहे हैं, एक मिनट सुनिए, आप सुनिए पहले बात सुनिए, नहीं नहीं उनके हमारे पहले सुनिए भाई, अरे ऑफिस हाथ जोड़ने में सुनिए तो एक मिनट, उसीलिए आज यहाँ पे सरकार से हमको उम्मीद नहीं, इसलिए यहाँ पे खड़े हैं ना।
एक मिनट, मैं नाम से सुन लीजिए भाई, मेरे साइड में इधर। अरे तीनों को फ्रेम में रखना है हमें, तीनों को। हाँ, पहले अपनी जिम्मेदारी अदा करिए।
आप पहले बताइए कितना भर्ती निकाली बात हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमसे किसमें
आप ये कह करके काम खत्म नहीं है। तीन बार से आप नोटा पे वोट दे रहे हैं, किस सरकार को चुना आपने? आप आपका किस सरकार तो किस सरकार से सवाल कर रहा है कर रहे हैं आप?
किसी भी को नहीं चुनना है, किसी को नहीं चुनना, क्यों चुने हम, क्यों चुने? जब रोजगार देगी तब ना चुनेंगे।
तो आप सवाल किससे कर रहे हैं आप?
किससे आप न्यूज फिर किससे बोल रहे हैं आप?
आप सवाल किस सरकार से कर रहे हैं? मुझसे नहीं, सरकार किस सरकार से सवाल कर रहे हैं आप?
जी जो सरकार चल रही है इस टाइम, क्यों किससे मांगेंगे, किससे मांगेंगे, किस चीज़ का?
क्यों क्यों आपने अपनी जिम्मेदारी निभाई वोट करने की?
वोट नहीं देंगे तो रोजगार नहीं देगी,
अरे आप पहले जिम्मेदारी निभाइए अपनी दादा।
अरे भाई माँ बाप होते हैं उनको नोट नहीं देगा तो भी आपको खाने के लिए नहीं पूछेंगे, आपको पैदा करते हैं वो भी नहीं पूछेंगे आपको,
मतलब अगर वोट नहीं देंगे अगर इस सरकार को। बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात सही
कुछ कहना चाह रहे हैं आप?
अगर उनके पास आपको पैसा नहीं देते हो।
अरे भाई साहब पहले मेरी बात सुनिए तो, मैं ये कह रहा हूँ कि मान लो अगर हम वोट नहीं देंगे किसी को, हम किसी को वोट नहीं दे रहे हैं तो इसका मतलब सरकार हमें रोजगार नहीं देगी।
भाई एक इनका भी कहने का सही।
क्यों ये जागरूक बनी बात?
आप बस आप बताइए ना, देगी कि नहीं?
आप आप तो वो वाली बात कर रहे हैं जैसे अशिक्षित व्यक्ति बात होता है।
हम पागल हैं, हम पागल हो गए अब।
आप क्यों?
मतलब हम जो पूछ रहे हैं उसका आप जवाब दीजिए ना। रोजगार नहीं देगी देगी या नहीं देगी, बस ये बताइए।
आप अपने वोट देंगे या नहीं देंगे? आप जागरूक बनेंगे नहीं बनेंगे?
नहीं देंगे, नहीं हम नहीं देंगे।
इलेक्शन कमीशन ने नोटा क्यों लगा दिया ई वी एम में, क्यों लगा दिया?
यही कि आपको कौन चुनना है कौन नहीं चुनना है आपके ऊपर डिपेंड करता है।
ये सही कह रहे हैं, ये किसी से खुश नहीं है, है ना, इस वजह से ये
ठीक है,
नहीं दिए हम।
नोटा दबाते हैं। अब आप बताओ जी,
जब ये किसी से खुश नहीं है मेरे भाई, तो सरकार को मत उम्मीद लगा के क्यों बैठे हो?
एक मिनट एक मिनट
इन्होंने इनकी पढ़ाई इन्होंने ट्वेल्थ करा है ना,
भाई साहब सुनिए तो,
कोई बात नहीं, वो आप आपकी बात अच्छी है।
हम कह रहे हैं
देश में बहुत ऐसे आदमी जो पढ़ाई करके रिक्शा चला रहे हैं, और बहुत देश में ऐसे आदमी है जो रिक्शा चलाने वाला पचास हजार रुपये कमा रहा है। वो किस लिए कमा रहा है?
तो जाइए ना, आप रिक्शा चलाइए, हमसे बात कीजिए, हमसे आप बात
माइंडेड। भाई रिक्शा ही चला रहे हैं, गाड़ी रिक्शा ही है, वो भी रिक्शा ही है।
कीजिए। सरकार के चक्कर में आपस में लड़ाई मत कीजिएगा, हम बता रहे भाई।
नहीं लड़ाई क्यों करेंगे यार भाई, मैं कुत्ता थोड़ी काटा यार, कुत्ता थोड़ी काटा यार मित्र।
देखिए हम हम नहीं नहीं भाई बिल्कुल बड़े भाई नहीं, बड़े भाई ने बहुत अच्छी बात की। हम बोले भाई साहब देखिए, हमारा कहना सीधी बात है कि जो सरकार हमें रोजगार नहीं दे रही है, हम उसको वोट दे या ना दे, देश के नागरिक हैं ना। जब रोजगार हमको छोड़िए, हम तो मान लीजिए हमको मत दे, अदर लड़कों को तो देना चाहिए ना, देना चाहिए ना। काहे नहीं दे रही भाई, कहाँ दे रही,
दे रही है यार, दे रही है, क्यों नहीं दे रही है? दे रही है यार। अब एकदम से सोचो कि एक करोड़ आदमी को भर्ती कर दे, कहाँ से कर देगा यार?
एक करोड़ की बात कहाँ कर दिया, किस चीज में कर दिया, किस चीज में, किस चीज में कर दिया, किस चीज में?
हिसाब से देगा भाई यार, सब सबको देगा मित्र, ऐसी थोड़ी है। सब चीज का नियम कानून है। अब ये थोड़ी कि आप पहुंच जाओगे गेट पे नौकरी आपको मिल जाएगी पचास हजार की।
पहले अपने अधिकार का तो प्रयोग करिए दादा, पहले अविनाश जी अधिकार का प्रयोग करिए पहले।
अभी अभी हम हम जो, अरे पहले सुनिए तो, जिस चीज़ की भर्ती निकाली थी अभी अग्निवीर भर्ती, ठीक है, निकाली थी ना, कितने साल के लिए आपको पता है?
हाँ हाँ,
कि अरे आपसे पूछ रहे हैं कितने साल के लिए?
चार साल के लिए।
चार साल ही क्यों?
हाँ,
भाई देश में बहुत देश देश में बहुत आदमी आपके जैसे भाई, सबका नंबर आना चाहिए, कोई जरूरी
जो इतने महीने से दौड़
सब सरकारी नौकरी में है क्या?
थोड़ी है कि एक आदमी घुस गया तो पचास साल ड्यूटी करेगा, पेट निकल गया, गुटखा खा रहा है, तम्बाकू खा रहा है, दौड़ नहीं पा रहा। हर आदमी को चेंज करना चाहिए, पाँच साल दस साल की सबकी ड्यूटी होनी चाहिए।
क्या सबको सरकारी नौकरी मिल जाएगी?
पूरे भारत में आपको मैं दिखाऊं सबसे ज़्यादा घटिया पुलिस उत्तर प्रदेश की है। उसमें देखोगे आप खा खा के खा खा के सबका पेट निकला पड़ा है।
गवर्नमेंट किसकी है उत्तर प्रदेश में?
भाई क्यों उनको रखे हो? हमारे देश में और नौजवान है, उनको लाओ, उनको भर्ती करो, उनको निकालो। भाई गलत कह रहा हूँ भाई, जो फिट आदमी है, जैसे आप ही हो, आप फिट आदमी हो, एक आपकी जगह पे दूसरा पुलिस वाला है, उसका पेट निकला वो उसको दौड़ने नहीं आ रहा, उसको नहीं पकड़ पा रहा, आप बैठे हो, आपको ज्वाइनिंग करना चाहिए।
अभी आपने बोला
तो ये नियम सही लगाया जो चार साल के बाद हर आदमी को चेंजिंग होना चाहिए और अगले आदमी को सिस्टम बढ़ना चाहिए।
देख युवा युवा होने के नाते देखिए, एक अग्निवीर की बता रही है,
भाई पहले इनसे पूछिए, हम बता रहे हैं,
भाई हमें उसके
अग्निवीर की बता रहे कि
इनसे पहले पूछिए।
बारे में जानकारी नहीं है, हमें उसके बारे में जानकारी ज़्यादा नहीं है, बिल्कुल मिलना चाहिए और हर एक परिवार से हर एक आदमी को मौका मिलना चाहिए।
युवा को मौका मिलना चाहिए, युवा को मौका मिलना चाहिए।
अब ले सुनो इनका भाई, इनसे पूछो कभी ग्राउंड पे गए हैं तो फिर उसकी हालत आप जानेंगे ही नहीं।
नहीं गया हूँ यार, हालत इसलिए जान रहा हूँ ना, मैं दौड़ रहा हूँ रोड पे भाई, हमें पता है सिस्टम।
ग्राउंड पे गाड़ी लेके दौड़ रहे हैं ना कि पैर से दौड़ रहे हैं, ठीक है।
हाँ वो पैर से दौड़ना गाड़ी से दौड़ना बराबर ही है भाई।
चार मिनट सोलह सेकंड की दौड़ निकालना इतना आसान बात नहीं है, ठीक है।
एक एक हजार किलोमीटर दो हजार किलोमीटर रात दिन ऐसे धंधा करके चलता हूँ भाई।
फिजिकल पास करो, दौड़ निकालो, ये करो,
एक मिनट, अभी अग्निवीर में आपने अप्लाई किया नहीं किया?
अप्लाई किए हैं, दौड़े दौड़ और कुछ निकला ही नहीं हमारा।
तो फिर क्यों आप दोष दे रहे हैं, दौड़ ही नहीं निकाल पाए?
तो मतलब अगर हम नहीं दौड़ निकाल सकते तो दूसरे के लड़ नहीं सकते हैं।
मैं अभी आप ही के सवाल के जवाब दे रहे हैं ना आप।
अच्छा मैं मैं वही मैं अगर नहीं कुछ में हो रहा हूँ तो दूसरे के लिए हम लड़ नहीं सकते हैं।
नहीं, लड़ना चाहिए। कि किसने मना किया है?
फिर वही तो हम बोल रहे हैं।
दौड़ क्वालिफाई करिए आप, भर्ती हुई है, किसने मना किया है?
तो चार साल का क्यों दे रही? और लड़के तो हुए हैं, चार साल क्यों दे रही है भाई?
उसके उसके बाद में कंपटीशन है ना, उसके बाद कंपटीशन नहीं है क्या?
कंपटीशन कंपटीशन क्या है
उस चार साल के बाद में कंपटीशन के बाद में उसी में आगे जाना है ना, फुल टाइम फुल टाइम भर्ती के लिए।
किसमें?
क्या आपके लिए पैमाना क्या है सरकारी चुनने के लिए, पैमाना आपका क्या है?
भाई पैमाना ये है, सबसे बड़ी बात तो जो भाई रोजगार की बात कर रहा, रोजगार में और बढ़ोतरी होनी चाहिए भाई के हिसाब से।
ठीक है,
और उसके बाद में जो ये अपनी ड्राइवरी लाइन में आपको चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ, ड्राइवरों के बारे में ना तो कोई सरकार, ना कोई नेता, ना कोई विधायक, ना कोई मंत्री, कोई आज तक सोचा नहीं है। हम रोड जाते हैं, दस साल पंद्रह साल ड्राइवरी करते हैं, साठ साल ड्राइवरी करते हैं, घर वाले को पता चला दो हज़ार किलोमीटर है, चार हज़ार किलोमीटर दूर है, कोई पहुंच गया ले आया तो ठीक है।
और भाई
और क्या पैमाना है आपके लिए सरकारी चुनने का?
भाई मेरा पैमाना है सरकार से, जो सरकार है मौके पे या जो भी आएगी, मुझसे यही कहना है कि ड्राइवरों के बारे में थोड़ा सा ध्यान दें कि रात को उनकी हो रही है। बड़ी बड़ी कंपनियों में हम जाते हैं, हमें कोई लैट्रिन बाथरूम का कोई खाने का सुविधा नहीं मिलती, बाहर रोड पे अपना फुटपाथ पे लगा के सोते हैं, कोई भी आता है को दिखा के पैसा ले जाता है, टायर खोल ले जाता है, डीजल निकाल ले जाता है, आज तक कोई उस पर ध्यान नहीं है। हमें सरकार से उम्मीद है कि कम से कम ये करे कि जैसे अपना साठ साल हो रहा है, पचास साल का ड्राइवर हो रहा है, उसका लाइसेंस जो रिजेक्ट हो रहा है, रिजेक्ट होने के बाद में उसको पेंशन दी जाए, या वो एक्सीडेंट में जाता है उसके लिए कुछ क्लेम वगैरह कुछ ऐसा करा जाए जो उसके बालक पड़ जाए।
क्लेम का हो गया,
गाड़ी का होता है, मालिक करवाता है, हाँ गाड़ी का कराता है, कोई नहीं है जो फोकट में ड्राइवर का करवा देता है।
गाड़ी का होता है, मालिक मालिक गाड़ी का कराता है।
लेकिन ये नियम मैं सरकार से कहना चाहता हूँ कि गाड़ी के साथ ड्राइवर का इंश्योरेंस होना ज़रूरी है, होना चाहिए।
ठीक है, मैं मैं हाँ अनिवार्य होना चाहिए।
इसके बगैर गाड़ी कंपनी से बाहर एजेंसी से नहीं निकलनी चाहिए।
ठीक है, मैं मैं दो सवाल आपसे और करना चाहूँगा। मैं दो तीन नेताओं के आपसे नाम लेना चाहूँगा, उस पर आपकी क्या राय है, मैं आप अपने मन से बताइएगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल जी, मतलब जो बहुत बड़े सिस्टम समझ लो, प्रधानमंत्री वही है हमारे उत्तर प्रदेश के।
पहला नाम सबसे yogi. yogi मतलब क्या समझते हैं आप?
हाँ जी, मोदी मतलब बहुत कुछ, देश के सबसे बड़े लीडर, जो बाहर देश है उसके भी बहुत बड़े लीडर।
मोदी मतलब क्या?
हाँ जी, rahul gandhi माने नथिंग।
rahul gandhi मतलब क्या?
भाई ऐसा ही है कि वो अगले के पास में कोई टैलेंट नहीं है, कोई कुछ नहीं है, मतलब जहाँ जाता है घास की तरह दौड़ता है, इसका क्या मतलब होता है? उस तक मैं भाई से बात कर सकता हूँ आमने सामने, और मेरे को पीछे नहीं कर सकता भाई। ये घर, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, सामने आके बात नहीं कर सकता बंदा।
भरोसा है, टक्कर दे देंगे।
मैं सिर्फ उससे एक क्वेश्चन पूछूंगा, सत्तर साल देश आज़ाद हुए हुआ है, मैं ड्राइवर आदमी हूँ, सत्तर साल देश आज़ाद हुआ है, हमारे गांव में कागज़ में लाइट चल रही है, अब पाँच साल हुआ लाइट आए, इसके लाइट आई नहीं, congress की सरकार थी, खाते में चल रहा है, बिल्कुल क्यों, बिल्कुल क्यों नहीं आई, इसका जवाब दीजिए हमें।
हाँ, उससे पहले कभी क्यों नहीं आई, ये सवाल करेंगे मौका मिला तो।
और दो लीटर तेल मिलता था कोटे पे, उसमें बच्चे पढ़ेंगे कि घर के बाहर दरवाजे पे रखा जाएगा कि किसी के अगर छोटा बच्चा तो उसके पास रखा जाएगा। दो लीटर मिट्टी के तेल में वो क्या क्या करेगा, उस गांव का बच्चा क्या भविष्य में और क्या विकास करेगा, वो क्या पढ़ेगा, ये बताइए हमें।
ये मन की पीड़ा है आपकी।
बिल्कुल अंदर से पीड़ा है सर, अंदर से सच्चाई बात है।
शायद आपको उस समय बिजली मिल गई होती तो आप भी पढ़ लिख जाते
आज हमारे गांव का भविष्य बहुत आगे होता। पैंतीस साल हो गए, पैंतीस साल में एक बंदा मेरे यहाँ नेवी में गया, वो पैंतीस साल के अंदर में एक चपरासी भी नहीं बना कोई।
पूरे गांव से।
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
इतना पिछड़ा हुआ इलाका आ गया।
और छोटा सा गांव है और मेन हाईवे पे ayodhya से कुल पच्चीस किलोमीटर दूर है, ayodhya से कुल पच्चीस किलोमीटर दूर। अब देख लीजिए।
अरविंद केजरीवाल मतलब क्या आपके लिए?
अरविंद केजरीवाल मतलब बनाना दूसरे को और दारू को फ्री करना, और घर में जो दो सौ रुपये चार सौ रुपये लेबर या जो हमारे हिसाब के आदमी है, जैसे हम भी लेबर ही हैं, वो दो सौ चार सौ रुपये घर लेके जा रहे हैं तो ठेका पे एक के बदले दो मार के जा रहे हैं, वो घर तक पैसा नहीं पहुंच पा रहा है। भाई ये दिक्कत है।
अखिलेश यादव मतलब क्या?
अखिलेश यादव पहले थे, अब उनके माने नथिंग। हम भी यादव हैं, हम पहले उनको फुल सपोर्ट करते थे, हमारे घर में सत्तर वोट है। अब हमने जब से yogi का और मोदी का सिस्टम आया, हमने वोट ब्लॉक कर दिया वहाँ।
इतना बड़ा चेंज क्यों?
हाँ जी बिल्कुल भाई ऐसे कर दिया, जो आदमी काम नहीं करेगा, हमें जात बिरादरी थोड़ी देखना है भाई।
कहते तो हैं कि यादव तो यादव का ही सपोर्ट करता है जी।
अरे यादव गया तेल लेने यार, हमें विकास देखना है, देश का देखना है, घर परिवार देखना है, हमें एक घर से थोड़ी चलाना है भाई। हमारा देश रहेगा तो हम भी रहेंगे, जब देश ही नहीं रहेगा तो क्या फायदा हमारा।
तो आप भरोसा करते हैं कि अखिलेश यादव जातिवाद करते हैं और yogi जातिवाद नहीं करते हैं?
भाई देखो, पिछले पीछे भी जो अखिलेश यादव थे या जो भी जो भी सरकारें थी, इनने जो है वैसी राजनीति करी है कि भाई इसको ले लो, इसको छोड़ दो, इसको मिला लो, इसको ले ले, इसका आदमी ज़्यादा है, उसका आदमी कम है, इस हिसाब से इनने राजनीति करी है।
कैसी? हाँ,
लेकिन अब जो सिस्टम आया है इसमें बहुत बदलाव है। बदलाव तो यह है कि सबसे पहले रोड पे आप चलते रहिए, जब आदमी फ़ोन छीन के भग लेता था, किसी का कुछ दुपट्टा खींच के भग लिया कि आदमी चौबीस घंटे में या बारह घंटे में पकड़ा तो जा रहा है। हाँ बिल्कुल हो रहा है, और ये ज़रूरी था, ये ज़रूरी था सर, बिल्कुल ये ज़रूरी था।
बुलडोजर भी चल रहा है।
और मैं yogi से और एक बात कहना चाहूँगा, जो हमारे ये उत्तर प्रदेश में पुलिस है, इसकी छटाई की जाए और ऊपर से, हाँ ऊपर से नीचे तक जितना भी भ्रष्टाचार है, इनका पूरा एक एक महीना का ब्यौरा लिया जाए, भाई तुम्हारी सैलरी आती है, सैलरी से तुम क्या करते हो और तुम्हारे पास प्रॉपर्टी पीछे कितनी है, इसका सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
हाँ, मोटे पेट वाला। बहुत बात आपकी ऊपर तक लग जाएगी पक्का।
हाँ
क्या नाम बताया था आपने?
समरजीत भाई,
समरजीत भाई, पक्का दूर तक जाएगी, ऊपर तक जाएगी। और आपने अपनी बात जो भी रखी है वो दिल से रखी है, इस बात की हमें खुशी है।
बिल्कुल बिल्कुल दिल से रहे
और निश्चित तौर पर आप khabarindia देखेंगे, आपको ये वीडियो पक्का मिलेगा।
कितने साल हो गए लाइट नहीं आई?
भाई। अब आइए, जब से yogi का चुनाव हुआ है,
मतलब पैंतीस साल अभी आई है, चार साल पाँच साल।
नहीं पैत हाँ अभी आइए, हाँ बिल्कुल पूछ सकते हो
फ़ोन करके पूछ लूँ?
हाँ, पाँच छः साल पहले।
भाई, चंदौली गांव में, चंदौली गांव में अभी पूछो, कोई दिक्कत वालत नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल पूछिए, अगर आपके पास सीधा कोई कॉन्टैक्ट नंबर है तो ये पूछिए,
हाँ, और मैं भी कॉन्टेक्ट नंबर दे रहा हूँ अपने गांव का, घर का है, मम्मी का, पापा का, किसी का भी दे रहा हूँ, आप पता करो।
कॉल मिलाइए कि आपके गांव में विद्युतीकरण कब हुआ है, जरा पूछिए एक बार, का नाम पूछिए।
चंदौली गांव, पर्सनली चंदौली गांव पूछना।
हाँ सहीम भाई, चंदौली गांव जानते हो? चंदौली मिल्कीपुर में ना,
हाँ दो चंदौली, एक बोलना बाजार में, एक निनियावा रोड पे,
मिल्कीपुर में चंदौली गांव है कोई?
जो चौरे बाजार
निनिहावा वाले रोड पे कोई गांव है चंदौली?
बिठलपुर के बगल में पूछो, बिठलपुर गांव है उसके बगल,
बिठलपुर के बगल में,
बिठलपुर गांव है कोई?
बिठलपुर के
बहुत बड़ा गांव है।
बिठलपुर गांव, बिठलपुर गांव में लगभग।
बिठलपुर के बगल में।
अच्छा पहले लाइट का कनेक्शन नहीं था क्या? अच्छा कोई हो तो पूछ के बताओ कितने साल पहले लाइट आई थी वहाँ पे? इधर तीन चार साल पहले लाइट आई कनेक्शन।
हाँ, बिट्ठलपुर में।
समझो आप मेरी बात, और हैंड फ्री कर रहा हूँ, सिर्फ ये पूछना कि आपके गांव में कब लाइट आई है, और कुछ नहीं पूछना।
ठीक है ठीक है,
ऐसे ही नॉर्मल
हाँ बेल जा रही है अभी पूछ।
हाँ
तो कि हमारे क्षेत्र में लाइट इतनी डिले है।
कोई बात नहीं, एक नंबर इन्होंने भी लगाया है, आप भी अभी कंफर्म करिए,
और भी गांव का आपको एक दो नंबर और दे देता हूँ गांव का।
बिल्कुल यार, बात करो यार।
हेलो
कंफर्म करिए।
हेलो, नमस्ते बेटा, एक बात बताओ बेटा आदर्श, ये बताओ अपने गांव में लाइट कब आई है?
नमस्ते। हाँ।
ये भाई एक पूछ रहे हैं, इनसे बताओ थोड़ा सा।
हेलो नमस्कार
नमस्कार।
जी, आपके आ, क्या नाम है आपका?
आदर्श यादव,
आदर्श यादव। तो आपके गांव का नाम क्या है?
चंदौली।
चंदौली। तो आपके गांव में बिजली कनेक्शन कब हुए हैं, कितने साल पहले हुए हैं?
छोटा बच्चा है,
तीन चार साल हो गया होगा।
तीन चार साल हो गया।
हाँ।
तो अब गांव में लाइट ठीक आती है?
हाँ।
इससे पहले तीन चार साल पहले कैसे आती थी?
तब लाइट ही नहीं थी ना।
अच्छा, लाइट ही नहीं थी आपके गांव में।
नहीं।
ठीक है, हम बस यही कंफर्म करना चाह रहे थे, ये इन्होंने कंफर्म, बहुत बहुत धन्यवाद।
ये मेरा लड़का है, नौ साल का बच्चा है ये, जिससे आप बात करें।
ये आपने जी नौ साल का, हाँ पीछे से मम्मी बोल रही हैं, आवाज़ आ रही है उनकी।
हाँ हाँ, तो हमने कोई झूठ आपको नहीं बताया, जो क्लियरिटी आपको।
हाँ नहीं नहीं नहीं, बहुत सही, कोई बात नहीं। तो हाँ, अच्छा आप भी यूपी से हैं, क्या नाम है आपका?
सही कह रहे हो। मैं जिला बिजनौर से हूँ। हाँ, मेरा नाम सुखपाल सिंह है।
जी धन्यवाद, धन्यवाद भाई। हाँ हाँ
मैं जिला बिजनौर से हूँ और मेरे गांव का नाम है जक्खा की भदौला, नजीबाबाद के पास।
जी जी,
महीने में ये समझ लो, महीने में दस पंद्रह दिन भी मुश्किल से लाइट आती थी जी, फ्री का बिल जाता था।
पहले हाँ हाँ
और इस टाइम जो चौबीस घंटे लाइट आ रही है जी।
चौबीस घंटे आ रही है। तो ये कब से आ रही है
ये अब से मोदी सरकार से। और हाँ, और आपसे बताएं, इतने इतने गारे में हम निकल के जाते थे और आज जो है इतनी टॉप की रोड हो गई कि जिसका जवाब नहीं है।
yogi? हाँ, तो इतना विकास हुआ है आपके गांव में,
इतना विकास हुआ है। आप हमारे गांव में नहीं, पूरे क्षेत्र में, पूरे ज़िले में।
पूरे क्षेत्र में। तो पहले विकास नहीं किया किसी नेता ने?
नहीं, किसी ने नहीं किया, नहीं किया, नहीं।
हाँ, किसी ने ध्यान नहीं दिया। तो yogi अच्छा काम कर रहे हैं, मोदी
हाँ, मोदी भी अच्छा काम कर रहे हैं।
लगता है कि अच्छा काम कर रहे हैं।
हाँ,
तो आगे प्रधानमंत्री किसे बनाना चाहेंगे,
तो हम yogi जी को भी बनाएंगे।
yogi जी को या मोदी जी को?
मोदी जी yogi जी दोनों एक हैं हमारे लिए।
एक ही बात है।